जय हिंद एवरीवन। इधर बीच कुछ नए बच्चे NTSE के बारे में जान रहे हैं और बार-बार वो मेरे को मैसेज करते हैं, टेलीग्राम पर मैसेज करते हैं कि यार भैया हम बिल्कुल नए हैं, हमें क्या करना चाहिए। मैं बार-बार पिछले कई समय से आपको बताते हुए आ रहा हूँ कि आपके लिए सारी चीज़ें अवेलेबल हैं चैनल पर, आप चाहें तो उस चीज़ को करके अच्छे तरीके से NTSE stage 1 में अच्छा अपना रिजल्ट लेकर आ सकते हैं। लेकिन फिर भी नए बच्चों को दिक्कत आ रही है और साथ ही साथ वो पुराने बच्चे जो टर्म 1 के जंजाल में फंस चुके हैं उन्हें भी कुछ बातें ध्यान रखनी होगी। इस वीडियो में मैं हर एक बात बड़े ही अच्छे तरीके से डिस्कस करूंगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को तो ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। और वो जो नए बच्चे हैं उनको मैं तरीका बता दे रहा हूँ कि अगले जो 2 महीने आपके हैं, कहोगे भैया 2 महीने तो नहीं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी ना, इधर का 15 उधर का 15 वेस्ट है। आपको यूज करना है बीच का नवंबर और बीच का दिसंबर। कैसे करना है तरीका मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यार कि अभी क्या चल रहा है। अभी आपका लगभग ये दस, दस बारह अक्टूबर चल रहा है। आप अभी पहली बार NTSE के बारे में समझ रहे हो, तो आपको मैं बता दूं कि आप एक बार चैनल को एक्सप्लोर करो। इस चैनल पर आपको एक NTSE information नाम की एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें जाओ, तुम्हारे मन में जितने सवाल आते हैं ना उनके, उनके सभी के सभी वीडियोस बने हुए हैं, जाओ एक बार देखो, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, एक हमारा टेलीग्राम चैनल है, एट द रेट सर्च कर लेना Rankers NTSE, इसको ज्वाइन कर लेना। ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, जो भी बच्चे NTSE stage 1 की तैयारी कर रहे हैं उन, उनको इंपॉर्टेंट डीपीपीज, जहाँ पर आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस मिलते हैं सॉल्व करने के लिए, जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोज आती हैं उनकी लिंक, जो भी चीज़ें मुझसे, मुझे आपसे कन्वे करनी होती है वो यहाँ टेलीग्राम पर मैं डालता हूँ। अब टाइम क्या है, ये है अक्टूबर, ठीक, 15 दिन इसमें बचे हुए हैं, ये है नवंबर। ध्यान ये रखेंगे कि ये आपका टर्म 1 भी ले रहा है और ये पूरी तरह से टर्म 1 खपाएगा, ठीक। उसके बाद टाइम आपको यहाँ मिल रहा है दिसंबर और ये जनवरी का 15 दिन, जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट और रिवीजन करना है। इसके अलावा अगर सो के उठे आखिरी जनवरी में मुझसे कह रहे हो कि भैया मैंने तो फॉर्म डाल दिया है, जनवरी में बताओ 15 दिन में कैसे क्रैक करूं, तो तुम सोचोगे कि भैया 15 दिन वाली एक वीडियो लेकर आएंगे और तुम्हारा NTSE crack हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा नहीं है। लेकिन अगर तुम अभी भी जाग रहे हो, अभी भी इस एग्जाम के बारे में जान रहे हो, तो कुछ बातें तुम्हें ध्यान में रखनी है कि कम से कम उस एग्जाम को अटेम्प्ट अच्छा कर सकते हो, अच्छा स्कोर कर सकते हो। अगर तुम बढ़िया कर गए इन 2 महीनों में तो तुम क्रैक भी कर सकते हो। ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि तुम्हारे अंदर कितना आत्मविश्वास है, कितना तुम वर्क कर रहे हो हर चीज़ों पर। अब सबसे पहले उन बच्चों की मैं बात करूंगा जो बच्चे कई दिनों से पढ़ाई कर रहे हैं, जो बच्चे मतलब मेरे साथ तैयारी कितने दिनों से कर रहे हैं, वो एक काम गलती क्या कर रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अपने स्ट्रांग पॉइंट्स पर वर्क कर रहे हैं।
मैंने एक बात देखी है और समझी है कि वो बच्चे केवल अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पर वर्क कर रहे हैं, जो चैप्टर्स उन्हें अच्छे से आता है उन्हीं को वो बार बार पढ़ रहे हैं, उन्हीं पर बेस्ड वो टेस्ट दे रहे हैं। लेकिन ऐसे NTSE नहीं क्रैक होता है। आपको वर्क वहां पर भी करना होगा जो चैप्टर, जो टॉपिक, जो पॉइंट आपका वीक है। ये चीज़ आप समझिए, यही मेजर डिफरेंस होता है एक एवरेज स्टूडेंट में और एक टॉपर स्टूडेंट में। टॉपर स्टूडेंट मान लीजिए मान लीजिए वर्बल रीजनिंग के 30 चैप्टर हैं, ठीक, समझिएगा, एक एक बात को ध्यान से समझिएगा। सपोज आपके वर्बल रीजनिंग के 30 चैप्टर हैं, इसमें से 20 चैप्टर आपको मान लीजिए अच्छे से आते हैं, कुछ 10 चैप्टर ऐसे हैं जो आपको लगता है कि यार ये मेरे से कठिन है, ये मेरे से नहीं हो पा रहा है, इसके सवाल मुझसे नहीं लग रहे हैं, तो आप क्या करते हो, उनको स्किप करते हो। आप वर्क कहाँ करते हो, इन 20 पर। यही टॉपर बच्चा क्या करता है, मान लीजिए उसके 20 तैयार हैं, ठीक है, और 10 बचा हुआ है, वो वर्क अभी कहाँ करेगा, अक्टूबर नवंबर में कहाँ करेगा। अभी टर्म वन का रोना एक साइड में रख लेना। अभी मत मेरे से कहना कमेंट में कि भैया टर्म वन है तो क्या करूं। यार देखो, टर्म वन तुम्हारे भी हैं, टर्म वन उस टॉपर के भी हैं, वो भी मेहनत कर रहा है, तुम भी मेहनत करो। मेहनत जो करेगा वही स्टेज वन क्लियर करेगा। रोने से और बार बार ये बात कहने से कि भैया बीच में ये एग्जाम आ रहा है, बीच में वो प्री बोर्ड आ रहा है, भैया स्कूल वाले टास्क दे रहे हैं, ये मैं नहीं सुनने वाला हूं। मैं भी वर्क कर रहा हूं आपके लिए और वो बच्चे जो मेहनत कर रहे हैं वो भी वर्क कर रहे हैं। टर्म वन इतना छोटा सा है और वो लगातार भैया मेरे से कह रहे हैं भैया मेरा तो टर्म वन तैयार है, मैं अब सिर्फ और सिर्फ NTSE पे फोकस कर रहा हूं। कितने बच्चे ऐसे हैं? बहुत कम, और वही कम बच्चे ही क्रैक करते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब ये बच्चे क्या करेंगे, ये जो 20 चैप्टर तैयार है, इन्हें पता है कि मेरा तैयार है, उन्हें कॉन्फिडेंस है, वो अब वर्क यहाँ करेंगे। ये जो 10 इनका अभी नहीं तैयार है, इसे मैं कैसे तैयार करूं, इसे मैं कैसे स्ट्रांग करूं, इसी बात को समझने के लिए मैं बार बार कहता हूं कि इस चीज़ को अच्छे से समझो। आपको अपने वीक पॉइंट्स पता करने होंगे। अब तुम कहोगे भैया पता कैसे करें। अब यार देखो, तुम चाहो तो बस चैप्टर देख के पता कर सकते हो कि यार मुझे ये चैप्टर नहीं आ रहा है, लेकिन असल में आपको पता कब चलता है, जब आप कोई मॉक टेस्ट देते हो, जब आप कोई मॉक टेस्ट में अपीयर होते हो जहां पर आपके पास टाइम लिमिट होती है। मान लेते हैं 50 क्वेश्चन मैट के लिए आपको मिलते हैं 60 मिनट। अब यहाँ पे एक टाइम लिमिट लग गई, अब आपको वही काम करना है जो इस टाइम Foundation में करना है। यही 50 क्वेश्चन करने के लिए मैं तुम्हें 3 घंटे दे दूं, तुम पूरे के पूरे 50 क्वेश्चन लगा दोगे, लेकिन अगर 60 मिनट होंगे तो तुम वहां पे फंसोगे, और जब फंसोगे तो तभी तो तुम्हें पता चलेगा कि यार तुम्हें कौन सा चैप्टर नहीं आ रहा है। तब उसके बाद तुम अपने चैप्टर्स के नेम लिखोगे कि हाँ भाई ये चैप्टर, ये चैप्टर, ये चैप्टर मेरा वीक है। अब उसके बाद तुम क्या करोगे, इसमें अपीयर होके, मतलब सॉरी, इसके बाद तुम उन चैप्टर्स को देखोगे, वीडियोस देखोगे, डीपीपीज लगाओगे, सवाल लगाओगे, फिर उसको स्ट्रांग करोगे। ये चीज तुम्हें करना पड़ेगा, बार बार करना पड़ेगा। समय लग रहा है लगने दो, मजा नहीं आ रहा है मत आने दो, मजा आएगा लेकिन जब तुम्हारा अंदर से ये मन करेगा। टेस्ट देने का किसी का मन नहीं करता है। मैं बता दूं, जो हमारे Rankers लाइव ऐप पर हमारा NTSE का टेस्ट सीरीज है, उसमें लगभग अब हमारे टेलीग्राम चैनल पर कितने बच्चे हैं, चार हज़ार। चार हज़ार में से केवल ढाई सौ बच्चे इनरोल्ड हैं। सबको बस क्या चाहिए कि भैया बताओ NTSE crack कैसे करें, दो महीने में क्रैक कैसे करें, तीन महीने में क्रैक कैसे करें। लेकिन किसी को ये नहीं है कि टेस्ट में अपीयर हो, टेस्ट दें, उसके बाद जो गलतियां आए उन पर वर्क करें, ये कोई नहीं चाहता। केवल और केवल सबको क्या चाहिए, मोटिवेशन दे दो भैया, मोटिवेशन की आग दे दो, एक जूम मीटिंग कर लो, चीज़ों को समझा दो। समझने और करने वाली बात ठीक है, लेकिन आपको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, आपको टेस्ट देना पड़ेगा। टेस्ट किसी का देने का मन नहीं करता है, लेकिन टॉपर्स बच्चे यही चीज़ करते हैं, वो अपने आप को बार बार रीचेक करते हैं कि भाई मैं गलती क्या कर रहा हूँ, भाई मुझे कितना स्कोर करना है। उन्हें पता है कि उनका टारगेट कितना है, उन्हें पता है कि अगर वो जनरल के हैं तो उन्हें एक सौ अस्सी प्लस लाना होगा, उन्हें पता है ओबीसी के है तो डेढ़ सौ प्लस लाना होगा, एस सी एस टी है तो एक सौ चालीस प्लस लाना होगा। तो वो इसकी तैयारी कर रहे हैं, वो अपने आप को बार बार टेस्ट में अपीयर करा के चेक कर रहे हैं कि मैं कहाँ पे लैग कर रहा हूँ। अगर वो एक सौ अस्सी टारगेट है, एक सौ साठ पे है, तो वो अपने चैप्टर के नेम लिख रहे हैं, वो मुझे टेलीग्राम पर पर्सनली मैसेज कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहे हैं, भैया ये ये चैप्टर वीक है, बताओ मैं क्या करूं। तो मैं उनको पर्सनली इस चीज़ को समझा रहा हूं कि इस चीज़ को यहां से पढ़ लो, इस चीज़, इस चैप्टर के क्वेश्चन वहां से कर लो, तो वो कर रहे हैं। ये चीज़ तुम्हें करनी पड़ेगी, चाहे जैसे तुम्हें टाइम निकालना होगा। चौबीस घंटे तुम्हारे पास भी है, चौबीस घंटे उन बच्चों के पास भी है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब अगर आप लोग चाहते हैं कि न भैया मैं टेस्ट में अभी तक अपीयर्ड नहीं हूं, मैं अपने आप को चेक नहीं कर रहा हूं, तो आप Rankers लाइव का एक बार ऐप डाउनलोड करिए। यार पूरा का पूरा चीज़ मैंने पढ़ा रखा है, सारी चीज़ें पढ़ा रखी है, सारा प्रोसीजर बता रखा है, लेकिन जब तुम टेस्ट दोगे ही नहीं तो तुम्हें पता ही नहीं चलेगा। तो ऐप को डाउनलोड करो, वहाँ पर आपको आरंभ टेस्ट सीरीज मिलेगी, ठीक है, आरंभ टेस्ट सीरीज मिलेगी। ये आरंभ टेस्ट सीरीज जाकर परचेज करो, जिसकी प्राइस थ्री नाइन्टी नाइन है। लेकिन आपको टॉपर बनना है ना, टॉपर बनना है तो अगले पंद्रह अक्टूबर तक, ये मैं क्यों कर रहा हूँ उसका कारण अभी बता रहा हूँ। पंद्रह अक्टूबर तक आप एक कूपन कोड यूज कर लीजिएगा, T O double P E R, topper, ठीक है, स्पेलिंग देख लेना सही है कि नहीं सही है बता देना, टॉपर, ठीक है, टॉपर कूपन कोड यूज कर लेना, आपको टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। और इसके बाद मैं कोई कूपन कोड, कोई आपको अनाउंसमेंट करने वाला नहीं हूं, ये आखिरी बार चेता रहा हूं कि जाग जाओ, अभी भी जाग जाओ। और इन सभी बच्चों को जो अगले एक हफ्ते तक, जो आज से, जो टेंथ ऑफ अक्टूबर से फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर तक ज्वाइन करते हैं, उनका एक फ्रेश बैच बनेगा, ठीक है, एकदम फ्रेश बैच। और उनको क्या होगा, पर्सनल Mentorship तो की ही जाती है, इनको बताया जाएगा कि इन्हें दो महीने में क्या करना है। तो भाई फ्रेश बैच बना दे रहा हूँ, फ्रेश व्हाट्सअप ग्रुप एक अलग बना दे रहा हूँ। हालांकि पिछले बच्चों की भी Mentorship चल रही है, उनसे भी बीच बीच में बात होती रहती है, उनके भी डाउट्स लिए जाते हैं। लेकिन इन बच-, ये बच्चे जो आखिरी दो महीने में आ रहे हैं, बता दूं अभी तक टोटल 10 प्लस टेस्ट हो चुके हैं, लगभग आपके सात से आठ, छः से सात वो हो चुके हैं, छः हो चुके हैं जो पार्ट टेस्ट होने वाले हैं, और चार आपके वीकली टेस्ट हो चुके हैं। तो सारी चीज़ें अवेलेबल है हमारे ऐप पर। अभी इसके बाद लगभग 10 फुल टेस्ट होने हैं। अब ये होगा, अभी टर्म वन चल रहा है, टर्म वन की भी प्रिपरेशन चल रही है, सारी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि आपको टर्म वन के कारण ये नहीं सोच लेना है कि भैया मेरा तो टर्म वन आ गया, अब तो मैं NTSE करूंगा ही नहीं। सबके लिए ये प्रॉब्लम है, ठीक। तो सबको फेस करना है और सबको वर्क करना है। अब जो पुराने हो गए, अब फ्रेश वाले ये काम करेंगे तो फ्रेश वालों के लिए व्हाट्सएप ग्रुप बन जाएगा। उनसे मैं पर्सनली जूम मीटिंग पर हर सैटरडे संडे में एक दिन कोई हर हफ्ते बात कर लिया करूंगा। तुम्हारे जो डाउट आया करेंगे, जो पर्सनल प्रॉब्लम आया करे, वो मेरे से शेयर कर लिया करोगे और NTSE की अच्छे से तैयारी कर लोगे। तो ये सारी चीज़ें हैं यार। अगर आपको अपने वीक पॉइंट्स नहीं पता होंगे तो सिर्फ मोटिवेशन से कभी आप क्रैक नहीं करने वाले हो, आपको वर्क करना पड़ेगा। कॉम्पिटेटिव एग्जाम है ये, आपका बोर्ड एग्जाम नहीं है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। उम्मीद करता हूं कि आपके अंदर एक फिर से आग जली होगी, नए बच्चों को भी चीज़ें करने का एक मौका मिलेगा, कैसे उन्हें करना है वो सारी चीज़ें मैं वहाँ पे डिस्कस करूंगा कि कौन सी वीडियोस देखनी है, कौन से डीपीपीज लगाने हैं, कौन से बुक लगाने हैं, वो पर्सनल लेवल पर आप वो मेरे से क्लियर कर पाओगे। तो तब तक अपना ख्याल रखिए और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या अब चीज़ें क्लियर हो रही हैं, क्या अब एक अंदर एक नया जोश आ रहा है। तो मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care, love you all and जय हिंद।